फाइनली इतने दिनों बाद सवी और रजट आने वाले हैं क्लोज दोनों के बीच में दिखाये जाएंगे रोमांटिक पल फैंस भी होने वाले हैं खुश चलिए बताते हैं स्टाप्रस के मोस्ट पॉपिलर सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग ट्राक में क्या क होने वाला है दोस्तों सवी और रजट की कहानी को लेकर फैंस कब से एक्साइट थे कि कब दोनों के बीच में कुछ अच्छे पर दिखाये जाएंगे क्योंकि वैसे तो लड़ते रहते हैं दोनों लेकिन अब इनकी शादी हो रही है शादी के फंक्शन्स शुरू हो चुक सवी और रजट दोनों जो हैं क्लोज आने वाले हैं जिसकी फोटो भी अब सामने आगी हैं चले बताते हैं शू में क्या होगा सवी और रजट की शादी के फंक्शन्स शुरू हो गए हैं तो लड़ाई फिर से शुरू हो गई है यहां ईशा और भागी शरी आपस में लड बागी शरी जो है जब गज्रे को देखेगी तो सुन कर उसे और कईगी यह तो हमारी संस्कृति में ही नहीं और हम ऐसा क्यों करें अनकि दोनों के पिता जो हैं समझाने की कोशिश करते हैं लेकिन भागी शरी समझती नहीं है वही दूसरी तरफ हम देखें इशा को तो भाहां कि रजत कहा है उनका बेटा बागेशरी बार बर फोन कर रही है लेकिन रजट का वोन भी नहीं लग रहा है वहीं पर हम देख सकते हैं कैसे सवी जो है वो भी परिशान होने वाली है सवी पिचारी अकेले इस फंक्शन में बैटी हुई है और सब के सब उससे सवाल जवाब कर रहे हैं कि यांखे रजत है कहां मैं पर हम ये भी देखेंगे कि इस तरह से सवी जो है वो ईशा शांतनु के सामने खड़ी है जहां ईशा शांतनु दोनों ही सवी को कहते हैं कि सवी बाड़ा तो बहुत अच्छी लग रही है तब इशा मजाक में कहती है शांतनु आप नजर मत लगाईए अब यह सारी चीज देखने को मिलेगा काफी दिनों बात रोमांस देखने को मिलेगा इतना ही नहीं सवी जो है वो रजट की फिक्र करती हुई भी नजर आईगी जिसके एक और फोटो सामने आई है तो आपका क्या कहना है सवी रजट की केमिस्ट्री को लेकर आप कितना एक्साइटेड एंकी शादी को लेकर क्योंकि ओना हूँ शादे के बाद कहानी जो है थोड़ी से इंट्रस्टिंग तो जरूर बनेगी कॉमेंट करके दोस्तों अपने राय बताईए कर जरूर इसी तरह टीवी और बॉल्लीवूट से जुड़ी हुई धेर सारी अपटेट्स जानने के लिए जल